नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। मिथिला को मिलने जा रहा है उसका अपना इंटरनेशनल एयरपोर्ट। जी हाँ दोस्तों, आज ऐतिहासिक दिन है क्योंकि मंगलवार को 78 एकड़ ज़मीन जो मिलना था उसकी प्रक्रिया पूरी हो गई है और इस ऐतिहासिक दिन से यह पता लगता है कि आने वाले दिनों में दरभंगा में एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनने का रास्ता साफ हो चुका है। तो आज इसी की बात करेंगे जो 78 एकड़ का इंतज़ार पिछले ढाई तीन साल से लोग कर रहे थे, वो आखिरकार पूरा हो गया। 78 एकड़ ज़मीन का जो अधिग्रहण है उसको प्रशासन ने पूरा कर लिया है और ज़मीन को ट्रांसफ़र करने की कार्रवाई चल रही है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को। आपको बता दें कि दो चरणों में यह अधिग्रहण किया गया है और ये दूसरा चरण भी पूरा हो गया और इसकी जानकारी संजय कुमार झा बिहार सरकार के मंत्री ने दी है कि राज्य सरकार से मांगी गई भूमि के शेष भाग के अधिग्रहण की प्रक्रिया आज पूरी हो गई है। ट्विटर पर उन्होंने ये जानकारी दी और उन्होंने ये भी कहा कि भू अधिग्रहण पर 342 करोड़ से अधिक खर्च को मंजूरी देने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का आभार भी जताया है। तो ये बड़ी चीज़ आ रही है कि दरभंगा में जो बात की जा रही थी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट बनाने की, उस दिशा में ये कदम है क्योंकि यहाँ पर अभी भी बहुत सारी रिस्ट्रिक्शन हैं। अभी भी यहाँ पर जो है वो नाइट लैंडिंग की सुविधा नहीं है, वॉच ओवर नहीं बढ़ सकता, विमानों की संख्या नहीं बढ़ाई जा सकती क्योंकि जगह की कमी है और बहुत सारी फॉग में यहाँ पर फ्लाइट्स कैंसिल होती है। तो इस कारण से यहाँ पर जो सुविधाओं का विस्तार है वो अब हो सकेगा। और फेसबुक पर उन्होंने लिखा संजय कुमार झा ने कि हमें शेयर करते हुए खुशी हो रही है कि दरभंगा एयरपोर्ट पर आधुनिक सिविल इनक्लेव के निर्माण, रनवे विस्तार के लिए जो शेष भूमि के अधिग्रहण की प्रक्रिया है उसे जिला प्रशासन ने मंगलवार यानी 28 फरवरी 2023 को पूर्ण कर लिया है। दो किश्तों में भूमि अधिग्रहण कर लिया गया है राज्य सरकार द्वारा और इसमें जो है वासुदेवपुर ग्राम जो है वहां पर करीबन तिरपन एकड़ ज़मीन का अधिग्रहण की प्रक्रिया पूरी की गई है। ये सिविल इनक्लेव यहाँ पर बनेगा और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को ये ज़मीन हस्तांतरित करने की संबंधित आवश्यक वैधानिक प्रक्रिया 28 फरवरी से ही शुरू कर दी गई है। और इस ज़मीन अधिग्रहण पर खर्चा जो हुआ है वो दो अरब बयासी करोड़ सोलह लाख से ज़्यादा का खर्च आया है। इससे पहले 24 एकड़ की जो रनवे विस्तार के लिए दिया गया था उस पर 60 करोड़ 27 लाख पचपन हजार से ज़्यादा का खर्च आया है, ये उन्होंने जानकारी दी है। तो 24 एकड़ और चौवन एकड़ मिला करके अठहत्तर एकड़ ज़मीन जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने मांगी थी वो ज़मीन की प्रक्रिया पूरी हो गई है। दो ढाई साल का वक्त लगा, तमाम तरह की बाधाएं आई, लेकिन अब ये जो लुक है वो बदलने वाला है यहाँ पर। और जयनगर की दिशा से जो आप एंट्री अभी लेते हैं जयनगर हाईवे की दिशा से, वो अब सकरी हाईवे की दिशा से यानी ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर की, की तरफ से आप एंट्री लेंगे आने वाले कुछ वर्षों में। तो ये सबसे बड़ी बाधा दूर हो गई बिहार सरकार के स्तर से और अब ये ज़मीन हैंडओवर की जाएगी। इससे ये फ़ायदा होगा कि यहाँ पर जो प्लानिंग है वो आठ एप्रॉन बनाने की प्लानिंग है, यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय उड़ान शुरू करने की प्लानिंग है, क्योंकि यहाँ का रनवे जो है वो अंतर्राष्ट्रीय उड़ान के लायक है, बहुत बड़ा है और इसी का जो फ़ायदा है यहाँ पर मिल रहा है। और जो अठहत्तर एकड़ ज़मीन मिलेगी उसमें एक भव्य टर्मिनल बनेगा, जैसे अभी हाल फिलहाल में शिमोगा में बना था वैसे ही टर्मिनल बनेगा। एंट्री एग्जिट अलग होगी, ग्राउंड से आप एग्जिट करेंगे, फर्स्ट फ्लोर से आप एंट्री लेंगे, इस तरह की चीज़ें यहाँ पर दिखाई देंगी। और आने वाले दिनों में पार्किंग की व्यवस्था होगी, बहुत भव्य तरीके से इसको निर्माण किया जाएगा जो बाकी शहरों में होता है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि यहाँ से अब नाइट लैंडिंग की व्यवस्था का भी रास्ता साफ हो गया है, यानी कि आने वाले दिनों में चौबीसों घंटे यहाँ से उड़ान की जो है निर्बाध रूप से हो सकेगी, इसकी भी व्यवस्था हो जाएगी। और इस अठहत्तर एकड़ में सिविल इनक्लेव, रनवे विस्तार, तमाम तरह तरह की चीज़ें होंगी। अब देखना होगा कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया अपनी भूमिका अब कैसे निभाता है, क्योंकि बिहार सरकार ने देरी सही लेकिन अठहत्तर एकड़ ज़मीन निःशुल्क दे दी है, यानी अपने पैसे से दे दी है। अब देखना होगा कि इस इसका फ़ायदा जो है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया कैसे उठाती है और इसका फ़ायदा आम यात्रियों को कैसे मिलता है, क्योंकि इंतज़ार तो है कि जल्द से जल्द यहाँ से सुविधाएं हो, क्योंकि ये देश का नंबर वन उड़ान एयरपोर्ट बन चुका है मुनाफे के मामले में और इसने सारे एयरपोर्ट को पीछे छोड़ा है। यात्रियों की ऑक्यूपेंसी यहाँ से बहुत ज़्यादा है और यहाँ पर डिमांड बहुत ज़्यादा है, इसलिए किराया ज़्यादा वसूला जा रहा है। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत है यहाँ से उड़ान की कि एक रूट खास करके दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु जो सबसे बिजी रूट है, इस पर ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी आए, ज़्यादा से ज़्यादा विमान यहाँ पर फ़्लाइट हो और इसका जो है किराए के रूप में इसका लोगों को लाभ मिल सके। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे, आप देखते हैं Darbhanga Rocks. शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।